नमस्कार, स्वागत है आपका hind bharat में और मैं हूं आपके साथ अक्षरा आर्या। यूपी के सभी पुलिस लाइनों, थानों और चौकियों में देश का पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस बड़े ही धूमधाम से मनाया गया, लेकिन वहीं रायबरेली के महिला थाने में अजीब ही मामला सामने आया है। दरअसल वहां महिला थाने के S H O uma agrawal ने उल्टा झंडा ही फहरा दिया, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो में साफ दिख रहा है कि एस एच ओ ने पत्रकार से कैमरा छीनने की भी कोशिश की। हालांकि बाद में यह कहा गया कि झंडा उल्टा नहीं है, वो बस वहां अटक गया है। जानकारी के मुताबिक रायबरेली जिले के महिला S H O uma agrawal ने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर तिरंगे का अपमान किया। उन्होंने बिना देखे झंडारोहण कर दिया। जब वहां मौजूद पत्रकार ने उन्हें इसके लिए टोका तो वो कहने लगी कि झंडा अटक गया है। इस बीच पत्रकार का कैमरा चलता देख बौखलाई महिला S H O uma agrawal ने कैमरा छीनने की भी कोशिश की। हालांकि अब पूरे वाक्य का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। हालांकि बाद में ये कहा जाने लगा कि रायबरेली महिला थाने में झंडा जो हवा में लिपट गया था, जो देखने से उल्टा प्रतीत हो रहा था, जिसको महिला थाना इंचार्ज द्वारा महिला आरक्षी से तत्काल रस्सी खींचकर सही कर दिया गया। कुछ अराजक तत्वों द्वारा महिला थाना इंचार्ज को रायबरेली को बदनाम किया जा रहा है। आपको बताते चले कि इसके अलावा औरैया के कोकर मुख्यालय का सुबह सुबह एक वीडियो वायरल हुआ, जिसमें डी एम सुनील कुमार वर्मा उल्टा ध्वजा फहराने के बाद राष्ट्रगान के दौरान सावधान मुद्रा में खड़े नजर आए। फहराए गए राष्ट्रध्वज में ऊपर की पट्टी हरी, बीच में सफेद और नीचे की पट्टी केसरिया दिखाई दे रही थी। उल्टा ध्वजा फहराने के बाद उसे सलामी देते हुए भी लोग नजर आए और वहां भी राष्ट्रीय ध्वजा के रंगों की पहचान ठीक से नहीं कर सके। यह पूरा वीडियो इंटरनेट पर, व्हाट्सएप पर, Facebook आदि पर वायरल हो रहा है, जिसके बाद डी एम पर सवाल उठने का सिलसिला शुरू हो गया है। इस खबर पर फिलहाल इतना ही। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, आप देखते रहिए hind bharat.
देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए हमारा channel Hind Bharat. Like, share and subscribe करना ना भूलें।